Good morning everyone. I am Juhi, teacher of Adarsh Shiksha Niketan School. I am here to teach you English grammar. आज हम करेंगे English Grammar, ठीक है। English Grammar में जो हम करेंगे, आपका जो टॉपिक है वो है use of was and were, ठीक है। तो use of was and were जो है उसका यूज क-, किसमें होता है? पास्ट टेंस में। हमने इससे पहले is M R किया था। Is M R जो था आपका, हमने उसका वो जो उसका यूज किसमें होता है? Is M R का प्रेजेंट टेंस में। पर यहाँ पे जो was and were है इसका यूज होता है पास्ट टेंस में। पास्ट टेंस का मतलब होता है जो बीत चुका है, जो ऑलरेडी जो वो पहले पास्ट में हो चुका है कार्य, वो होता है आपका पास्ट टेंस। hindi में पास्ट टेंस को हम बोलते हैं भूतकाल। पास्ट का मतलब होता है something that was already happened, वो चीजें जो पहले हो चुका हुआ होता है उसको मत-, अ, उसका मतलब है पास्ट, ठीक है। इसलिए इसको बोलते हैं पास्ट टेंस। तो हमारा जो was and were है इसका यूज होता है पास्ट टेंस के सेंटेंस में, ठीक है। अब, अब यहाँ देखते हैं कि was क्या है, were क्या है। अब was were का यूज हम कहाँ करते हैं। We use was when we speak about one person or thing in the past tense. हम was का प्रयोग वहाँ करते हैं जहाँ हम पास्ट में किसी एक चीज के बारे में या एक व्यक्ति के बारे में, पर्सन के बारे में बात कर रहे होते हैं, हम वहाँ यूज करते हैं was, ठीक है। नेक्स्ट आपका were का यूज कहाँ होता है? We use were when we speak about more than one person or things in the past tense, ठीक है। Were का यूज हम वहां करते हैं, प्रयोग वहां करते हैं जहां पास्ट टेंस में, मतलब पास्ट में एक से ज्यादा व्यक्ति और चीजों के बारे में बात की जा रही हो, वहां हम were का यूज करते हैं, ठीक है। Was का यूज हम वहां करते हैं जहां एक व्यक्ति या एक, अ, थिंग्स या पशु या चाहे एनिमल्स हो, इन चीजों के बारे में हम बात कर रहे हो, वहां was का यूज होता है। और were का वहां यूज होता है जहां एक से ज्यादा पर्सन के बारे में या थिंग्स के बारे में या बात कर रहे हो, ठीक है। हम ऐसे ही कुछ एग्जाम्पल लेते हैं इससे रिलेटेड। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट हम देखते हैं, the dog was eating food.
इसमें क्या है? The dog, dog एक है, हमने डॉग्स नहीं बोला है, डॉग बोला है, तो डॉग एक है, एक डॉग है। अगर यहाँ पे एस लग जाएगा तो ज्यादा डॉग हो जाएगा, तो जहाँ पे the dog was eating food, जो डॉग है वो खाना खा रहा था, तो was मतलब was कहाँ यूज आया? जहाँ पे सिंगल डॉग की बात हो रही हो, यहाँ पे सिंगल डॉग की बात हो रही है, इसलिए हमने यहाँ पे was का यूज किया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, the dogs were eating food. अब यहाँ पे वर क्यों आया? क्योंकि यहाँ पे डॉग्स हैं, यहाँ पे बहुत सारे डॉग्स हैं, एस लग गया ना डॉग्स के, डॉग के आगे, तो डॉग्स बन गया कि यहाँ पे बहुत सारे कुत्ते हैं, तो इसलिए वर का हमने यहाँ पे यूज किया है। जहाँ एक से अधिक की बात की जा रही हो वहां वर का यूज करते हैं, जहाँ सिंगल चीज के बारे में बात की जा रही है वहां was का यूज करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल एक और ले लेते हैं, जैसे कि अब इसमें देखो, the bird was flying in the sky, ठीक है। और नेक्स्ट है the birds were flying in the sky. पहले वाले में क्या है? The bird है, मतलब बर्ड है तो सिंगल बर्ड की बात हो रही है, एक पक्षी की बात हो रही है, तो इसलिए हमने यहाँ पे was लगाया है। सेकंड लाइन में देखो the birds, क्या है? बर्ड्स, बहुत सारी पक्षियों के बारे में बता रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे वर का यूज हुआ है। अंडरस्टैंड बच्चे? ऐसे ही एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, the bee was buzzing around. जो बी है बज कर रही है आसपास, मतलब बजिंग मतलब होता है उनका जो बोलना नहीं होता बी का घूमना, वो होता है बजिंग, उस तरीके से वो घूमती रहती है ना, आवाजें आती है sound. The bee was buzzing around. The bee, यहाँ पे एक बी की बात हो रही है, सिंगल बी की बात हो रही है, इसलिए हमने यहाँ पे क्या यूज किया है? was, ठीक है। नेक्स्ट एक देखते हैं, the bees were buzzing around. अब देखो यहाँ पे बीज आ गया, बीज मतलब बहुत सारी मधुमक्खियां, वहां पे बी था, और यहाँ जो है सेकंड वाले में बीज है, बीज का मतलब बहुत सारी होती हैं, बहुत सारी मधुमक्खियां, तो इसलिए हमने वर का यूज किया है, ठीक है। नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, the girl was sleeping. The girl was sleeping, जो लड़की है वो सो रही थी। The girl, यहाँ पे क्या गर्ल है, एक लड़की के बारे में बात हो रही है, तो इसलिए हमने was का यूज किया है। और नेक्स्ट देखेंगे सेकंड इसका, the girls were studying, मतलब पढ़ रही थी, जो लड़कियां हैं वो पढ़ रही थी, तो यहाँ पे गर्ल्स बोला है, the girls मतलब बहुत सारी लड़कियां आ गई हैं, इसलिए हमने यहाँ पे वर का यूज किया है, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल और मैंने दिया है, इस एग्जाम्पल में आप खुद ही फिल करेंगे। करते हैं, चलो स्टार्ट करते हैं। द चाइल्ड डैश प्लेइंग, यहाँ पे एक चाइल्ड के बारे में बात हो रही है, एक बच्चे के बारे में बात हो रही है, है ना। द चाइल्ड डैश प्लेइंग, जो एक बच्चा जो है वो खेल रहा है, तो खेल रहा है, अभी तो प्लेइंग है, तो इसमें तो हमने कुछ लगाया ही नहीं है, तो चाइल्ड मतलब चाइल्ड में एक बच्चे के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो इसमें एक बच्चे की बात हो रही है, तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे? was. क्या लिखेंगे? was, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका द चिल्ड्रन डैश प्लेइंग, यहाँ पे जो बच्चे जो हैं वो खेल रहे थे, तो इसमें चिल्ड्रन आ गया। चिल्ड्रन जहां आ गए तो मतलब बहुत सारे बच्चे हैं, ठीक से, मतलब एक से ज्यादा बच्चे हैं, तो वहां पे किसका यूज करेंगे हम? were का। तो यहाँ पे क्या आएगा? were, ठीक है। W E R E were होता है और डब्ल्यू ए एस was होता है। तो सेकंड वाले वे में एग्जाम्पल में क्या आएगा? were आएगा। The children were playing. I hope student आप अच्छे से समझ गए होंगे। फिर से हम एक बार इसको दोबारा रिमाइंड, दोबारा रिमाइंड कर लेते हैं। वन पर्सन, जहां वन पर्सन और वन थिंग की बात हो रही हो तो वहां हम was का यूज करेंगे। जहां मोर देन वन पर्सन और थिंग की बात हो रही हो, मतलब एक से ज्यादा पर्सन और चीजों की बात करी जा रही हो, वहां हम were का यूज करेंगे, ठीक है। I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। इससे रिलेटेड आपको मैं एक्सरसाइज दे दूंगी। अब आपको अपनी नोटबुक में एक्सरसाइज करना है और इसी का जो नोट है वो बना के मैं आपको भेजूंगी। आपको जो पहले नोट लिखेंगे, फिर बाद में वो जो एक्सरसाइज है वो अपने ग्रामर की नोटबुक में लिखेंगे, फिल करेंगे, ठीक है।